नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। जैसे कि आपको पता है कि प्रतिदिन सुबह दस बजे हम हिंदी की प्रैक्टिस करा रहे हैं और टॉपिक बाय टॉपिक आपका रिवीजन चल रहा है, जो kanisth sahayak के साथ साथ जितनी भी वैकेंसीज होती हैं जिसमें आपकी हिंदी का एक अहम रोल होता है, उन सभी के लिए योग्य हैं। अभी तक हम दो क्लास करा चुके हैं। हमारी पहला चैप्टर जो था वर्णमाला था। वर्णमाला में हमने एक में स्वर और दूसरी में व्यंजन हम करा कर जो है उसे कंप्लीट कर चुके हैं। तीस मिनट का शो होता है ये हमारे, ठीक है। और तीसरी क्लास जो है हिंदी की है। तीसरी क्लास जो है हमारी क्या है, हिंदी की ये है, ठीक है। ये तीसरी क्लास है हिंदी की और ये कितने मिनट का, तीस मिनट का जो है ये शो रहता है हमारा। और आज जो हमारी है संधि चैप्टर है, उसमें हम क्या लेने वाले हैं, स्वर संधि को समझेंगे। और डेली जो है ये प्रतिदिन सुबह दस बजे आपको मिलता है, ठीक है। तो समय ना बर्बाद करते हुए चलते हैं आगे अपने सेशन पर और आज बात करते हैं संधि की, ठीक है। संधि क्या होती है, क्या इसका तरीका होता है, सारी बात हम इस पर करने वाले हैं, ठीक है बच्चा। तो सबसे पहले हम लिखते हैं संधि। संधि संधि का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है ज्वाइनिंग। क्या होता है, ज्वाइनिंग, यानी कि जोड़ना, ठीक है भाई। अब देखिए संधि क्या होता है, इसकी परिभाषा क्या होती है। दो निकटवर्ती निकटवर्ती वर्णों के मेल से मेल से होने वाला होने वाला विकार या परिवर्तन, विकार या परिवर्तन परिवर्तन क्या कहलाता है, संधि कहलाता है, संधि कहलाता कहलाता है, ठीक है भाई, संधि कहलाता है। या ये कह सकते हैं पूर्व पद का अंतिम वर्ण, अंतिम वर्ण, ठीक है, प्लस उत्तर पद का पहला पद, पहला वर्ण, पहला वर्ण मिलकर जो विकार विकार या परिवर्तन परिवर्तन लाते हैं। जैसे हम कह सकते हैं विद्या, विद्या प्लस के आल्य, ठीक है। ये क्या है आपका पूर्व पद है, पूर्व पद है, और इस पूर्व पद में ये क्या है, आ है, ये पूर्व पद में आ है, ठीक है। यहाँ पर क्या है, ये उत्तर पद है, उत्तर पद है, और यहाँ पर क्या है, यहाँ भी आ है। इन दोनों के मिलने से जो बनेगा वो क्या बनेगा, बड़ा आ बनेगा, और इससे क्या बन जाएगा आपका विद्यालय, ठीक है भाई। तो इसे याद रखो पहले तो संधि क्या होती है, दो निकटवर्ती वर्णों के मेल से होने वाला विकार या परिवर्तन क्या कहलाता है आपका, संधि कहलाता है। और पूर्व पद का अंतिम वर्ण और उत्तर पद का पहला वर्ण जो होता है वो जो विकार या परिवर्तन लाता है उसे हम क्या कहते हैं, संधि कहते हैं, ठीक है। अगर आगे बात करें संधि कितने प्रकार की होती है, तो संधि के प्रकार, संधि के प्रकार, ठीक है बेटा। संधि के जो प्रकार होते हैं वो तीन होते हैं। एक होती है आपकी स्वर संधि, स्वर संधि, ठीक है। एक आपकी होती है व्यंजन संधि, व्यंजन संधि, व्यंजन संधि होती है दूसरी। तीसरी जो होती है वो आपकी कौन सी होती है? विसर्ग संधि होती है, विसर्ग संधि होती है, ठीक है भाई, विसर्ग संधि होती है। रिवीजन का मतलब रिवीजन ही होता है। स्वर संधि क्या होती है समझिए, स्वर के बाद स्वर आने से स्वर का निर्माण, स्वर का निर्माण होता है। क्या होता है? स्वर का निर्माण होता है, उसे हम क्या कहते हैं? स्वर संधि कहते हैं, ठीक है। व्यंजन संधि में व्यंजन या हलंत के बाद, के बाद क्या आ जाए? स्वर आ जाए या व्यंजन आ जाए, ठीक है। और व्यंजन का, व्यंजन का निर्माण हो, निर्माण हो तो उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम व्यंजन संधि कहते हैं, समझिए उसको, ठीक है। विसर्ग में क्या है? विसर्ग के बाद या तो स्वर हो या फिर व्यंजन हो, ठीक है, और इन दोनों के मेल से किसका निर्माण हो? वो या तो स्वर का हो या फिर व्यंजन का हो, ठीक है, तो उसे हम क्या कहते हैं? विसर्ग संधि कहते हैं। यानी इसमें विसर्ग बहुत निश्चित है शुरू में। तो क्या आता है? स्वर संधि, दो परस्पर स्वरों के मेल से, दो परस्पर स्वरों के मेल से जो नया स्वर बनता है उसे हम क्या कहते हैं? स्वर संधि कहते हैं। व्यंजन संधि में क्या होता है कि व्यंजन के बाद स्वर आए या फिर आए व्यंजन, और उसके मेल से जो विकार या परिवर्तन होता है उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम व्यंजन संधि कहते हैं। फिर विसर्ग संधि में क्या आता है? विसर्ग के पहले, विसर्ग के पहले स्वर आता है, तो विसर्ग से पहले स्वर आए कोई सा भी और बाद में स्वर या व्यंजन आए, और निर्माण जो हो वो किसका हो? वो स्वर का भी हो सकता है और व्यंजन का निर्माण हो सकता है, उसे हम क्या कहते हैं? विसर्ग। यहाँ पर तो स्वर ही स्वर होगा, यहाँ व्यंजन हो जाएगा। जैसे बाक प्लस के ईस, तो क्या हो जाएगा? बागीश। बागीश तो यहाँ पर ई का ही निर्माण हुआ है, मगर यहाँ किसके साथ? ग के साथ निर्माण हुआ, ग का। यहाँ पर हम कह सकते हैं मन प्लस के हर, तो क्या हो जाएगा? मनोहर। तो यहाँ पर ओ का निर्माण हुआ, किसका निर्माण हुआ? ओ का, विसर्ग का ओ हो जाता है। इस तरीके से चर्चाएं थी अलग अलग, ये चर्चाएं अलग अलग थी, भिन्न भिन्न थी, इस वजह से, समझ गए, इस वजह से चर्चाएं अलग अलग थी, भिन्न भिन्न थी। तो आपको केवल इतनी फुर्ती से यही चीज़ जो है समझ कर चलनी है, यही चीज़ जो है आपको यहाँ समझ कर चलनी है, ठीक है। तो मैं उम्मीद करूँगा कि आप लोगों को जो है समझ में आ गई होंगी संधि के प्रकार, स्वर संधि, स्वर संधि हो गई आपकी, व्यंजन संधि हो गई और विसर्ग संधि। अब हम बात करने वाले हैं स्वर संधि। क्या कहने वाले हैं? स्वर संधि, स्वर संधि, ठीक है। पहले इसकी परिभाषा क्या होती है, इसकी परिभाषा मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। जब स्वर का मेल स्वर से हो, स्वर से हो, तब संधि शब्द में, संधि शब्द में, संधि शब्द में विकार या परिवर्तन के रूप में स्वर का निर्माण हो, निर्माण हो तो क्या कहते हैं? स्वर संधि कहते हैं, स्वर संधि कहते हैं, स्वर संधि कहते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पर हम लिख सकते हैं यहाँ पर एग्जाम्पल, उदाहरण के तौर पर हम इसे क्या लिख सकते हैं, जैसा हम लिख सकते हैं वीर प्लस के अंगना, वीर प्लस के अंगना, तो यहाँ पर क्या आ गया, ए आ चुका है, और यहाँ पर भी क्या आ चुका है, और इससे क्या बन जाएगा, आ बन जाएगा, तो क्या बन गया, वीरांगना, क्या बन गया, वीरांगना। यहाँ पर हम लिख सकते हैं जैसे महा प्लस के इंद्र, महा प्लस के इंद्र, तो यहाँ पर आ चुका है, यहाँ पर ई आ चुका है, और आ ई से क्या बन गया, ए आ गया, तो क्या बन गया, महेंद्र बन गया। ठीक है, क्या बन गया, महेंद्र बन गया। अब यहाँ पर क्या होता है, स्वर संधि, स्वर संधि के भेद, स्वर संधि के भेद जो होते हैं कितने होते हैं, तो आपको पता होना चाहिए कितने भेद होते हैं, पांच होते हैं। एक तो आपका होता है दीर्घ स्वर संधि, दीर्घ स्वर संधि, ठीक है, एक क्या होता है दीर्घ स्वर संधि होता है। दूसरा जो होता है वो कौन से होता है, गुण स्वर संधि होता है। एक तीसरा जो होता है वो आपकी वृद्धि होती है, वृद्धि स्वर संधि होती है। चौथा जो होता है वो आपका यण होती है, यण स्वर संधि होती है। और पांचवा जो होता है वो होती है अयाधि, अयाधि स्वर संधि, अयाधि स्वर संधि, ये होती। तो स्वर संधि कितनी होती है, पांच होती हैं। परिभाषा मैं आपको बता चुका हूँ, जब स्वर के बाद स्वर का मेल स्वर से हो तब संधि शब्द में जो विकार या परिवर्तन के रूप में स्वर का निर्माण होता है, किसका निर्माण होता है, स्वर का निर्माण होता है, उसे हम क्या कहते हैं, स्वर संधि कहते हैं। जैसे वीर प्लस के अंगना क्या हो जाएगा, वीरांगना, ठीक है, महा प्लस के इंद्र महेंद्र हो जाएगा। ये उदाहरण थे। स्वर संधि के जो भेद होते हैं वो कितने होते हैं, पांच होते हैं। दीर्घ स्वर संधि होती है, गुण स्वर संधि होती है, वृद्धि स्वर संधि होती है, यण स्वर संधि होती है, आदि स्वर संधि होती है। ठीक है, अब इनको संक्षेप लिख लेते हैं इनका। स्वर संधि के प्रकार, स्वर संधि के प्रकार क्या होते हैं समझेंगे। स्वर संधि के प्रकार कितने होते हैं, पांच अभी बताया गया है, ठीक है, पांच होते हैं। पहला नंबर पर कौन सा होता है, दीर्घ, दीर्घ स्वर संधि। इसकी पहचान क्या होती है, इसमें निर्माण के रूप में क्या होता है, आ, ई और उ, शब्द के मध्य में, किसके, शब्द या संधि शब्द में हम लिख सकते हैं, संधि शब्द में, संधि शब्द में क्या मिलता है? आ ई उ। ठीक है, वहीं पर दूसरी संधि जो होती है वो कौन सी होती है? गुण होती है, गुण स्वर संधि। ठीक है भैया, गुण स्वर संधि होती है। इसमें क्या होता है आपका ए ओ आर, क्या होता है? ए ओ और आर होता है। ये भी कहाँ होगा? संधि शब्द में। ठीक है, तीसरी जो होती है वो कौन सी होती है? तीसरी जो होती है वो होती है वृद्धि, वृद्धि स्वर संधि। ठीक है, वृद्धि स्वर संधि होती है। इसमें बड़ा ए और बड़ा ओ ये आ जाता है शब्द के मध्य में। चौथी जो होती है वो कौन सी होती है? वो होती है यण स्वर संधि, स्वर संधि। ठीक है, इसमें क्या आता है? य व र का निर्माण होता है शब्द के मध्य में। ठीक है, पांचवें नंबर पर जो आती है वो आपकी आती है अयादि, अयादि स्वर संधि, अयादि स्वर संधि। इसमें क्या आता है? अब, आब, आबू, आबी। ठीक है, ऐसे ही आए, आए, आयु, आयु, आई, इन शब्दों का निर्माण होता है। तो ये हो गया आपके सोट। बिल्कुल क्या होता है? अयादि स्वर संधि। अब, आब, आबू, आबी, आए, आए, आयु, आई। ठीक है, इस तरीके से। यहाँ पर दीर्घ जो होती है, यहाँ पर जो दीर्घ होती है, दीर्घ का मतलब क्या होता है? दीर्घ स्वर संधि में आपको आ मिलेगा, ए, उ मिलेगा, संधि शब्द होते हैं यहाँ पर। गुण स्वर संधि में क्या मिलेगा? ए मिलेगा, ओ मिलेगा, आर मिलेगा। ठीक है, वृद्धि संधि में जो मिलेगा वो क्या मिलेगा? ए मिलेगा, ओ मिलेगा। वहीं पर यण स्वर संधि में जो मिलेगा यह मिलेगा, वह मिलेगा, र मिलेगा। ठीक है, आयादि स्वर संधि में जो मिलेगा आपको अब मिलेगा, आप मिलेगा, आबू मिलेगा, आबी मिलेगा, आय मिलेगा, आय मिलेगा, आयु मिलेगा, आई मिलेगा, ये मिलेगा। ठीक है, ये होता संक्षेप इसका संधि का। इतनी छोटी तरीके होते हैं इसको। अगर शॉर्ट तरीके से इतना याद करा तो मैं उम्मीद करूँगा कि आप लोगों को जो है बहुत अच्छे से चीज़ें जो हैं समझ में आ जाएंगी। ठीक है भाई, चलिए अब वन बाई वन करके बात करते हैं, वन बाई वन करके बात करते हैं कैसे इनका निर्माण होता है, कैसे इनका जो है परिचय होता है। ठीक है, चलिए सबसे पहले हम डालते हैं, सबसे पहले हम डालते हैं दीर्घ स्वर संधि। दीर्घ स्वर संधि डालते हैं हम। और दीर्घ स्वर संधि में क्या होता है समझिए, किसका निर्माण होता है? एक तो होता है आ का, एक निर्माण होता है आपका ई का, और एक निर्माण होता है ऊ का।
ये इन तीन का जो है निर्माण होता है। अब कैसे निर्माण होता है ये पता होना चाहिए। अब मैं ये नहीं लिखाऊंगा किसके बाद क्या आ जाना चाहिए, किसके बाद क्या आ जाना चाहिए। तो देखिए क्या सिंपल है, सिंपल बात है। क्या है, अगर ए या आ के बाद में ए या आ आ जाए तो किसका निर्माण होता है, आ का निर्माण हो जाता है। ऐसे ही ई या ई का निर्माण ई या बड़ी ई के साथ आ जाए तो किसका निर्माण हो जाता है, बड़ी ई का निर्माण हो जाता है। इसी प्रकार से उ या उ का निर्माण उ या फिर उ के साथ आ जाए तो किसका निर्माण होता है, बड़े उ को। अब समझिए क्या होते हैं मतलब ये। सबसे पहले उ को समझते हैं, जैसे उ प्लस के उ अगर आएगा तो क्या बन जाएगा, बड़ा उ। ठीक है, छोटा उ प्लस के बड़ा उ तो क्या बन जाएगा, तब भी बड़ा उ। बड़ा उ प्लस के छोटा बड़ा उ तो क्या बन जाएगा, बड़ा उ। अगर बड़ा उ प्लस के उ आएगा तब भी क्या बनेगा, बड़ा उ। ऐसे ही ई में ई और ई तो बड़ी ई बन जाएगी, छोटी ई प्लस के बड़ी ई तो बड़ी ई बन जाएगी, बड़ी ई प्लस के छोटी ई तो बड़ी ई बन जाएगी। ठीक है, आपकी बड़ी ई और प्लस बड़ी ई तो क्या बन जाएगी, बड़ी ई बन जाएगी। ऐसे ही आ में ए और ए आ जाएगा तब क्या बनेगा, आ। ठीक है, अगर आ जाए आ और ए तो क्या बनेगा, आ आ जाएगा। यहाँ पर अगर आ जाए आ और आ तब क्या बनेगा, आ बनेगा। वहीं पर अगर आ जाए आपका ए और आ तब क्या बन जाएगा, तब भी आ बन जाएगा। ये नियम है इसके, बस यही नियम है। अब इसके बाद में जो हम शब्द देखेंगे और कुछ नहीं करना हमें, इसके बाद जो है हम शब्द देखेंगे और कुछ नहीं है। ठीक है, चलो अब हम एक एक एग्जाम्पल की बात करते हैं। इसमें एक एक एग्जाम्पल की बात करते हैं। एग्जाम्पल क्या है आप समझ जाएंगे क्या है इसके उदाहरण। ठीक है, उदाहरण जो है वो क्या है, उदाहरण क्या है वो देख लेंगे। तो सबसे पहला उदाहरण जो है वो क्या हो जाएगा, अग्नि प्लस के अवशेष। क्या हो जाएगा, अग्नि प्लस के अवशेष, अग्नि प्लस के अवशेष। तो यहाँ पर क्या आया आपका, ए आया न में, और यहाँ भी क्या आया आपका, ए आया। बन के क्या बनेगा, आ बनेगा। तो क्या बन जाएगा बेटा, बन जाएगा अग्नावशेष, अग्नावशेष बन जाएगा। ठीक है, अग्नावशेष बन जाएगा। ठीक है, स प्लस के अनुरोध क्या हो जाएगा, स प्लस के अनुरोध, स प्लस के अनुरोध। ठीक है, तो क्या बनेगा, देखिए स में यहाँ ए है और यहाँ पे भी क्या है, ए है, मिलकर क्या बनेगा, आ बनेगा। तो क्या बन जाएगा, सानुरोध, सानुरोध बन जाएगा। ठीक है, चलिए ठीक है, इतना बात समझ पा रहे हो नहीं बता, बताओ ये। स्व प्लस के अध्ययन, स्व प्लस के अध्ययन, स्व प्लस के अध्ययन, तो क्या बनेगा? यहाँ पर ए आ चुका है, ठीक है, यहाँ पर भी क्या आ चुका है? ए आ चुका है, तो मिलकर क्या बनेगा? आ बनेगा, और क्या हो जाएगा? स्वाध्ययन, स्वाध्ययन हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो आ चुके हैं आ वाले, यहाँ आ चुके हैं आ वाले, ठीक है। अगर हम बात करते हैं बहु प्लस के उद्देश्य, क्या हो जाएगा? बहु प्लस के उद्देश्य, बहु प्लस के उद्देश्य, तो क्या बन जाएगा? यहाँ ऊ है, यहाँ भी ऊ है, तो मिलकर क्या बनेगा? बड़ा ऊ, तो बन जाएगा बहुउद्देश्य। क्या बन जाएगा? बहुउद्देश्य। ये आपका हो जाएगा यहाँ से, ठीक है, ये आपका हो जाएगा इस तरीके से बहुउद्देश्य। अगर हम यहाँ पर साधु प्लस के उपदेश, क्या लिखें? साधु प्लस के, साधु प्लस के उपदेश, ये लिखें तो क्या बन जाएगा? साधु उपदेश। क्या बन जाएगा? साधु उपदेश बन जाएगा, ठीक है। ये ऊ वाले हो चुके हैं। अगर ई वाले की अगर हम बात करें ई की, जैसे अधि प्लस के इक्षक, अधि प्लस के इक्षक, अधि प्लस के इक्षक, तो क्या बन जाएगा? अधिक छक, सॉरी अधिक सख, ये हो जाएगा, और आधा च छक, अधिक शक, ये बन जाएगा अधिक शक, ठीक है। अगर हम यहाँ प्राप्ति प्लस के इच्छा, तो क्या हो जाएगा? प्राप्ति इच्छा, प्राप्ति प्लस के इच्छा, तो क्या बन जाएगा? प्राप्तिक्षा, प्राप्तिक्षा बन जाएगा, प्राप्तिक्षा। तो ये तो आ चुके हैं आपके संधि बनाने के, ये जो आ चुके हैं संधि बनाने के आ चुके हैं। अब हम क्या क्या करेंगे? संधि विच्छेद करेंगे। क्या करेंगे? संधि विच्छेद। अभी जो हम करने वाले हैं, क्या करने वाले हैं? संधि विच्छेद। संधि विच्छेद, संधि विच्छेद में दो चार शब्द लिखेंगे। जैसा हम सबसे कह रहे हैं रचनात्मक, एक शब्द होता है हमारा, क्या होता है? रचनात्मक, एक शब्द ये हो गया। दूसरा शब्द लिखेंगे, पहला शब्द लिख लेंगे, दूसरा लिखेंगे जनाक्रोश, जनाक्रोश, जनाक्रोश लिखेंगे। तीसरा शब्द जो लिखेंगे वो क्या लिखेंगे? तीसरा शब्द लिखेंगे हम शाकाहारी, शाकाहारी, ठीक है। चौथा शब्द जो लिखा जाएगा वो क्या लिखा जाएगा? शाकाहारी के बाद में लिखेंगे भ्रष्टाचार। क्या लिखेंगे? भ्रष्टाचार, अच्छा, अब ये आपके पास शब्द है और आपको क्या बनानी है, इसके संधि विच्छेद करनी है। अब शब्द के मध्य में देखो यहाँ पे भी क्या है, आ है, इसमें भी क्या है, आ है, इसमें भी क्या है, आ है, ठीक है, और इसमें भी क्या है आपका, आ है, ठीक है, इसमें भी क्या है, आ है। तो जैसे आ का टूट सकता है ऐसे ई का भी टूट सकता, ऐसे यू का भी टूट सकता। तो रचना नहीं होता, रचना होता है। क्या होता है, रचना। तो क्या लिखेंगे इसे हम, रचना प्लस के आत्मक, क्या हो जाएगा, रचना प्लस के आत्मक। जन प्लस के आक्रोश, इसे हम तोड़ देंगे जन प्लस के आक्रोश, जन प्लस के आक्रोश तोड़ देंगे। शाखा में शाखा नहीं होता, शाख होता है, शाख प्लस के आहारी, ठीक है, ए या आ, आहारी हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, शाक प्लस के आहार से बना है आहारी, आहारी। तो शाक मतलब घास फूस खाने का जिसका आहार हो उसे कहते हैं शाकाहारी। यहाँ पर क्या आ जाएगा, भ्रष्ट प्लस के आचार, ठीक है, आचार खाने वाला होता, आचार सभ्यता होती है, ठीक है, तो भ्रष्ट प्लस के आचार। तो ये हो चुका है संधि विच्छेद। किसके हो चुके हैं, किसके हो चुके हैं, अगर हम बात करें तो किसके हो चुके हैं, ये हो चुके हैं गुण संधि के। ये देखिए गुण संधि, सॉरी दीर्घ संधि के। तो दीर्घ संधि हम पढ़ा रहे थे पहला, दीर्घ संधि में हमने बताया निर्माण आ का कैसे होता है, ई का कैसे होता है, ऊ का कैसे होता है। उसके बाद में हमने इसके उदाहरण लिए, संधि के उदाहरण के क्या होते हैं, संधि विच्छेद, संधि बनाने के। तो अग्नि प्लस के अवशेष, अग्नि अवशेष हो गया। स प्लस के अनुरोध, स अनुरोध हो चुका है, ठीक है। आपका स्वयं प्लस के अध्ययन, स्वाध्ययन हो चुका है। बहु प्लस के उद्देश्य, बहुउद्देश्य हो चुका है। साधु प्लस के उपदेश क्या हो जाता है, साधु उपदेश हो जाता है। फिर यहाँ पर अधि प्लस के इच्छा क्या हो जाएगा, अधीक्षक हो जाएगा। प्राप्ति प्लस के इच्छा, प्राप्ति इच्छा हो जाएगा। इसके बाद में जो हमने बताया आपको वो बताया संधि विच्छेद, कि हम इसके विच्छेद कैसे करते हैं। तो रचनात्मक, रचना प्लस के आत्मक, शाकाहारी में शाक प्लस के आहारी, ठीक है, जन आक्रोश में जन प्लस के आक्रोश, भ्रष्टाचार में भ्रष्ट प्लस के आचार, ये आपका हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर एक शब्द होता है, यहाँ पर एक शब्द होता है प्रार्थी, प्रार्थी शब्द होता है। तो प्रार्थी को हम कैसे तोड़ेंगे, प्रार्थी, तो प्ले प्लस के, प्रे प्लस के, प्रे प्लस के अर्थी, प्ले प्लस के क्या हो जाएगा, अर्थी। क्या हो जाएगा, आर्थी नहीं होता, अर्थी होता। क्या होता है, अर्थी, ठीक है। अब होता है अभिष्ट, अभिष्ट होता है एक शब्द, एक शब्द होता है अभिष्ट, अभिष्ट। तो अभिष्ट को क्या तोड़ेंगे, ये तोड़ा जाएगा अभि प्लस के इष्ट, तो क्या बन जाएगा, अभिष्ट बन जाएगा, बड़ी बन जाएगी। तो ये हो गया आपके संधि विच्छेद। तो एक संधि हो चुकी है हमारी, वो संधि हो चुकी है दीर्घ, ठीक है, एक संधि हो चुकी है दीर्घ, ठीक है।
एक संधि जो हो चुकी है वो हमारी दीर्घ हो चुकी है, चलिए कोई बात नहीं है। इसके बाद में हम बात करते हैं गुण संधि के बारे में। किसके बारे में बात कर रहे हैं? गुण संधि के बारे में बात करते हैं। दूसरी संधि जो है हमारी वो क्या है? वह है गुण स्वर संधि। गुण स्वर संधि, ठीक है। तो गुण स्वर संधि की परिभाषा क्या होती है? ठीक है, तो देखिए गुण स्वर संधि शब्दों में किस किस के बाद में अगर हम बात करें ए और ए, ऐसा मान लो किसका शब्दों में किस किस का ए ओ और अर का निर्माण होता है। क्या होता है? निर्माण होता है। बस ऐसा समझ लो। अब निर्माण तीन चीज़ों का होता है। एक तो होता है किसका? ए का। ए का निर्माण कैसा होता है? यदि ए के बाद में अगर ई आ जाए तो क्या बन जाएगा? ए। अगर आ के बाद में ई आ जाए तो क्या बन जाएगा? ए। अगर ए के बाद में आ के बाद में बड़ी ई आ जाए तब भी क्या बन जाएगा? ए। अगर ए के बाद में बड़ी ई आ जाए तो क्या बन जाएगा? ए बन जाएगा। वहीं पर किसका निर्माण होता है? ओ का। ओ का निर्माण होता है। यदि ए के बाद में उ आ जाए तो क्या हो जाएगा? ओ हो जाएगा। ठीक है, ए के बाद में अगर बड़ा उ हो जाए तो भी क्या हो जाएगा? ओ हो जाएगा। यदि ए के, आ के बाद में उ आ जाए तब भी क्या हो जाएगा? ओ हो जाएगा। अगर आ के बाद में बड़ा उ आ जाए तब भी क्या हो जाएगा? ओ हो जाएगा। वहीं पर आपका आ जाएगा अर। अर का निर्माण यदि ए के बाद में ऋषि महाराज आ जाएं तो क्या हो जाएगा? अर। अगर आ के बाद में ऋषि महाराज आ जाएं, क्या आ जाएं? ऋषि महाराज आ जाएं, तब भी क्या हो जाएगा? अर हो जाएगा। तो ये होते हैं इसके उदाहरण, कैसे इसका निर्माण होता है, कैसा बनता है ये। तो मैंने आपको बता दिया, लिखाने की कोई ज़्यादा इसमें आवश्यकता है नहीं, ठीक है, इसमें लिखाने की कोई ज़्यादा आवश्यकता है नहीं। गुण संधि में क्या होता है? गुण छिपा होता है, मगर इसकी मैं कुछ पहचान बताऊंगा आपको। पहले संधि विच्छेद कर लो, इसके संधि विच्छेद कर लो, तो संधि बना लो पहले। संधि किसका? गुण का, ठीक है। जैसे कि आपके कुछ एग्जाम्पल होंगे, जैसे पुष्प प्लस के इंद्र, पुष्प प्लस के इंद्र। पहला क्या हो जाएगा? पुष्प प्लस के इंद्र। तो यहाँ पर क्या है? यहाँ ए है, यहाँ पर क्या है? ई है, और इन दोनों से मिलकर क्या बना है? ए। तो क्या बन जाएगा? पुष्पेंद्र। क्या बन जाएगा? पुष्पेंद्र बन जाएगा। यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका?
महा प्लस के इंद्र, तो यहाँ पर क्या आया, आ गया है, यहाँ ई आ चुका है, ठीक है, और इससे क्या बन चुका है, ए बन चुका है, तो क्या हो जाएगा, महेंद्र हो जाएगा। क्या हो जाएगा, महेंद्र हो जाएगा, ठीक है, आ रही बात समझ में। तो क्या हो जाएगा आपका, महेंद्र हो जाएगा। अगर हम बात करें सत्य प्लस के इंद्र, क्या बन जाएगा, सत्य, सत्य प्लस के इंद्र, तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपका ए आ जाएगा, ठीक है, और यहाँ पर आपका ई आ जाएगा और क्या बनेगा, ए बन जाएगा, तो क्या हो जाएगा, सत्येंद्र, सत्येंद्र हो जाएगा, ठीक है, सत्येंद्र हो जाएगा। अगर हाँ यहाँ पे बात करें आपका ए तो हो गया, तीन बन गए एक है। अगर ओ की बात करें, ओ की, तो हम बात कर सकते हैं एक सूर्य प्लस के उर्मी, सूर्य प्लस के उर्मी, सूर्य प्लस के उर्मी, ये तो ए और उ, ए हो चुका है और यहाँ पर उ हो चुका है, तो क्या बनेगा आपका, बनेगा ओ, तो क्या हो जाएगा, सूर्यो, सूर्यो उर्मी, सूर्यो उर्मी, ये हो जाएगा, सूर्यो उर्मी, ये वाला बन जाएगा, ठीक है। एक तो ये हो चुका है। अगर हम एक दो ले लो का, तो क्या बनेगा सूर्य उर्मी के बाद में, जैसे आपका पूर्व प्लस के उत्तर, क्या बन जाएगा, पूर्व प्लस के उत्तर, पूर्व प्लस के उत्तर, तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर ए आ चुका है और यहाँ पर क्या है, उ, तो क्या हो जाएगा, ओ हो जाएगा, तो क्या बन जाएगा, पूर्वो, पूर्वोत्तर, पूर्वोत्तर बन गया, ठीक है। ओ वाला आ चुका है, ए वाला आ चुका है, अर वाला ले लेते हैं, अर वाला, तो अर वाले में क्या आ जाएगा, जैसे शब्द में आपका ए ओ अर, जैसे महा प्लस के ऋषि, महा प्लस के ऋषि, तो क्या हो जाएगा, महर्षि हो जाएगा, महर्षि, क्योंकि ये रे जो आया है वो ऋषि के और आके स्थान पर आया है, ठीक है। अगर हम यहाँ लिखें महा प्लस के ऋषि हो गया और महा के बाद में ऋषि का कोई और शब्द, जैसे आपका बन जाएगा, आपका हो जाएगा महा प्लस के, महा प्लस के ऋषि हो गया। कोई और एग्जाम्पल ऐसा हो जो अर बन जाए, महा प्लस के रिद्धि हो सकता है, महा प्लस के रिद्धि, तो क्या हो जाएगा? महारिद्धि हो जाएगा। महारिद्धि क्या बन जाएगा? महारिद्धि, ये बन जाएगा। तो ये तो हो चुके हैं आपके किस किस के, ए का हो चुका है, यहाँ भी ए का हो चुका है, यहाँ भी ए का, यहाँ पर ओ का हो चुका है, यहाँ भी ओ का हो चुका है। अब यहाँ पर क्या था? अर, तो अर का हो चुका है, यहाँ पर भी क्या था? अर, तो ये भी अर का हो चुका है। तो ये तो थे हमारी संधि बनानी, और हम जब करेंगे इसमें संधि विच्छेद करेंगे। क्या करेंगे? गुण संधि में संधि विच्छेद, गुण संधि में, गुण संधि में संधि विच्छेद, संधि विच्छेद, संधि विच्छेद यहाँ से। अब संधि विच्छेद में अगर मान करें, जैसा कि आपका हो जाएगा शुद्धोधन, शुद्धोधन ये आ गया, तो इसका क्या आ जाएगा? आपका आ जाएगा शुद्ध प्लस के आपका ऊधन, ऊधन हो जाएगा, ऊधन, ऊधन हो जाएगा, क्योंकि ए और ऊ क्या बना देगा? ओ बना देगा, तो क्या हो जाएगा? शुद्धोधन हो जाएगा। ठीक है, अब आपका आ जाएगा, एक हो जाएगा गर्भोक्ति, क्या हो जाएगा? गर्भोक्ति, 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 तो क्या बनेगा? गर्भ, गर्भ प्लस के क्या हो जाएगा? उक्ति, ये हो जाएगा गर्भोक्ति। ठीक है, इतनी बात याद रखना है, गर्भोक्ति हो जाएगा। अगर हम और आगे बात करें तो एक आपका हो जाएगा नरेंद्र, क्या हो जाएगा? नरेंद्र, नरेंद्र, तो नर प्लस के, नर प्लस के क्या हो जाएगा? इंद्र, नरेंद्र। ठीक है, एक हो जाएगा आपका महेंद्र, महेंद्र, तो क्या हो जाएगा? महा प्लस के इंद्र, क्या बन जाएगा? महेंद्र बन जाएगा, महा प्लस के इंद्र, महेंद्र। ठीक है, एक आगा आपका, एक होता आपका अतीक्षा, अतीक्षा, अतीक्षा क्या होता है? तो हो जाएगा अथ, अथ प्लस के इच्छा, क्या हो जाएगा? अतीक्षा। क्यों? यहाँ पर बनना है ए, और एक इसमें टूटता है, ये ए और ई में टूटता है, इस तरीके से लिख लेंगे, ए और ई में टूटता है। ठीक है, इसलिए ज़रूरी है ये भी चीज़ें। अब एक दो शब्द होते हैं अपवाद के रूप में, एक दो शब्द जो होते हैं वो अपवाद के रूप में होते हैं, उनको आप लिख लोगे अपवाद। क्या होते हैं? अपवाद। इसमें जैसा आपका आ जाएगा स्व प्लस के इर, क्या हो जाएगा? स्व अपवाद के रूप में अपवाद, एक आध दो शब्द अपवाद में आएगा और अपवाद में क्या आएगा आपका? स्व प्लस के इर, स्व प्लस के इर। तो वैसे तो डबल मात्रा लग जाएगी, मगर होता किसका है? ये होता किसका? वृद्धि का ही होता है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा? स्वेर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? स्वेर हो जाएगा। फिर एक आपका प्रे प्लस के ओड, क्या हो जाएगा? प्रे प्लस के ऊड हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा? प्रौढ़ हो जाएगा। क्या हो जाएगा? प्रौढ़ हो जाएगा इसका, ये अपवाद है इसमें, ठीक है। अब अक्ष प्लस के ऊहनी, क्या होगा? एक और होता अक्ष प्लस के, अक्ष प्लस के ऊहनी, तो क्या होगा? अक्षोहनी, अक्षोहिनी। तो ये आपके आ चुके हैं गुण। तो आज केवल दो ही संधि हुई हैं आपकी, एक तो वृद्धि संधि और एक आपकी गुण संधि, ठीक है। कल जो आपको कराएंगे हम, वो कराएंगे आपको वृद्धि संधि, यण संधि और आदि संधि। कल को तीन संधि करा देंगे तो स्वर संधि के दो क्लास हो जाएंगी, एक व्यंजन संधि की होगी और एक ही आपकी विसर्ग की होगी, ठीक है। तो तीस मिनट की क्लास में केवल हम इतना आपको करा सकते हैं, ठीक है। तीस मिनट का शो है, ज़्यादा आपको टाइम लेना नहीं है। चलिए ठीक है, तो कल मिलते हैं अपनी क्लास पर। तो जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।